नमस्कार दोस्तो अब सभी को मेरा यूटीब चैनल पे स्वागत करता हूँ दोस्तो मेरे वीडियो में कुछ कॉमेंट्स आया है मैं उनमें से दो कॉमेंट्स आज लिया हूँ पढ़ने के लिए पहला कॉमेंट्स रोहिट ब्लॉक्स ने किया है उन्होंने कॉमेंट्स किया है कि आपका वीडियो 3x स्पीट से देखना पड़ता है क्यूंकि आप बहुत स्लो बात करते हो हा रोहिट जी ये सच है मैं बहुत स्लो बात करता हूँ मेरा बोलने का तरीका यही है मैं ज़्यदा स्पीट नहीं बोल सकता हूँ क्योंकि भगवान ने मुझे एसा ही बनाया है हर कोई इंसान एक जैसा नहीं होता है कोई बहुत ज़्यदा स्पीट बोलते है तो कोई स्लो बोलते है और जो लोग स्लो बोलते है उन में से मैं एक हूँ तो मैं तो कोशिस करता हूँ कि मैं जल्दी बाते करूँ कम समय में अधिक बाते बोलके आप लोगों को कम समय में ज़्यदा इंफ्रमेशन दूँ लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है मैं नहीं बोल सकता हूँ यह मेरा पहले से आदत है तो मैं जितना सकता हूँ मैं जितना इंफ्रमेशन जुटा पाता हूँ अध्रक से रिलेटेट उसी को लेकर मैं वीडियो बनाता हूँ और आप लोगों को इंफ्रम करता हूँ कोशिस करूँगा कम समय में ज़्यादा बात बोलने की और आप लोगों को ज़्यादा इंफ्रमेशन देने की लेकिन मैं जैसा हूँ वैसा ही हूँ और पिछले वीडियो में मैंने जो महारस्तर का रेट बताया था 65 रूपिया से 80 रूपिया तो इस रेट के बारे में सुधिरी नगीमि जी ने भी कॉमेंट किया है उन्ह lotta है कि 75 रुपिया जो रेड है प्रतिकिलू अद्रक का ये actually किसानों को मिलने वाला रेड है मतलब 65 में किसान को 65 रेड किसान को खेट में मिलता है और 80 रुपिया का जो रेड है प्रतिकिलू का 70 रुपिस का वो हो गया मंडी का रेड मंडी का रेट अलग होता है किसानों का रेट अलग होता है जैसे हमारे नौटिस में बड़ा मंडी है सिली गुडी का मंडी सिली गुडी रेगुलेटिट मार्केट तो ज्यादा तर माल वही में जाते है और वहां का रेट अलग होता है और हमारे अलग-अलग जगवों का प्रोडाक्शन एरियाओं का अलग-अलग होता है दोस्तों सुनने में आए कि इस बार महारस्ट में पानी बहुत कम है और पानी कम होने के कारण महारस्ट का जो अधरक का फसल है वो फसल ज़्यादा दिन तक टिकेगा नहीं, ज़्यादा दिन तक जमिन में रहेगा नहीं वो सारा माल को, मतलब मैक्सिमम माल को जनवरी तक, जनवरी लाश्ट टक निकालना पड़ेगा किसान ऐसे मुझे बताया है अगर उसप छित्र से जिस छित्र में पानी कम है उसप छित्र से ज़्यदा प्रतिसत में माल अगर जनवरी तक निकल जाएगा तो उसके बाद जो माल रह जाएगा तो वो कम होगा ऐसा कम होने से या तो माल का सोटेज होने से बजार में तेजी आने का पूरा संभाबना होता है लेकिन बात यह है कि सिर्फ महारस्टर की सोटेज को देखने से ही नहीं होगा उसकी हिसाब से बैंगलोर का सौटेज भी होना पड़ेगा अद्रक का और हमारे नौटिस का भी सौटेज होना पड़ेगा माल का कमी हर जगह में होना पड़ेगा और मार्केट में ओल अभार इंडिया की जितना भी मंडी है मार्केट है हर मार्केट में हर मंडियों में डिमांद ज़्यादा रहना पड़ेगा ऐसा होने से ही अद्रक की भाव आने वाली फ्रेवरी मार्स एप्रिल महिने में हाई डिट में बिक्री होने का संभाव ना है इस सल हमारे नौठिस में अद्रक भरपूर है पिछले साल मतलब पिछले सीजन में जितना अद्रक निकला था उससे कही गुना ज़्यादा अद्रक इस सीजन में निकलने वाला है अभी तो हमारे च्छत्र से 5% माल भी नहीं निकला है 5% माल भी नहीं निकला है फिर भी सिलीगुडी मंडी डाउन हो गया है अगर इस सारा माल अगर एक साथ में एक टाइम में निकलेगा तो बजार का जो भाव है जो एक्सपेक्ट किया है बढ़ने का वो नहीं होकर उसको उल्टा हो जाएगा उसको बिपरित हो जाएगा आज के लिए मेरा वीडियो इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ धन्नबाद जैहिन